नमिश्कर बैरचा सिंग स्वागत करती हूँ आपका हमारे खास कारिक्रम आज के राशिफल में कहते हैं कि ग्रहों की चाल से हमारे भागे का रास्ता तै होता है ग्रह जहां जहां जाते हैं उसी तरह हम भी सुई की तरह नाचते रहते हैं अच्छे बुरे कर्म हमारे ग्रहों के कारण ही होते हैं ऐसे में लोगों के मन में ये जानने की उत्सक्ता होती है कि उनका आने वाला दिन कैसा रहेगा ये चीजों में उन्हीं लाब मिलेगा और क्या काम करने से उन्हें हानी होगी उनकी इस दुविधा को दूर करने के विवाद की संभावना हो सकती है वाणी पर सैयम रखे उपाई अपिमाता की प्रतीश रधा का भाव रखे और उनके चरंस पर्श करे व्रिश्यव राशी समय आपके लिए अनुकूल रहेगा उच्युपद प्रतिष्ठित लोगों की प्रतीश संपर्क इस्थापित करेंग साहस एवं पराक्रम में व्रध्धी होगी सकारात्मक सोच को बनाए रखे उपाई सूरे मंत्र का लाल चंदन की माला पर 108 बार जाप करें मिथुन राशी राजनीती में विरोधियों पर भारी पड़ेंगे पोटक चहरी के मामले में निर्ने आपके पक्ष में आएगा किसी व्यापारिक यात्रा पर जा सकते हैं नाना पक्षु से शुप समाचार वा वस्त्र प्राप्त होंगे उपाई अपने पूजा घर में न फलता मिलेगी आप समाज में अपना स्थान बनाने में सफल होंगे लंबी दूरी की आत्रा पर जाने के योग बनेंगे उपाई महलाओं का आदर सम्मान करें बुजुर्ग महलाओं की यथा संभव सहायता करें सिंग राशी कोई शुप समाचार मिलेगा सगे संबंधियों इश्ट मित्रों के सहयोग से कारे की मुश्किले कम होंगी समाज में उसके पत्प्रतिष्टित व्यक्तियों के साथ संपर्क बढ़ेंगे अपने उपर विश्वास रखे उपाई अपने सगे संबंधियों से बराबर बराबर धन लेकर उस राशी से यग्ये करवाएं कन्या राशी आज का दिन आपके लिए सामाने लाब उन्नती कारक दिन रहेगा सफलता के संकेत प्राप्थ होंगे कोई नया कारे प्रारंब कर सकते हैं आपके कारे शैली से लोग प्रभावित होंगे उपाई प्रति दिन हनुमान 40 का पार्थ करें तुला राशी महत्पपून कारियों में संघर्ष रहेगा विरोधी पक्ष आपको नीचा दिखाने की कोशिश कर सकते हैं इस संबंध में विशेश साबधानी बढ़तें कारे शेत्र में परेक्षुन के बावजूद उस अनुपात में फल प्राप्त नहीं होगा उपाई गाएं को चने की दाल वगुड खिलाएं विश्यक राशी आज का दिन आपके लिए मिश्रित फल यूगते रहेगा अधिक परिश्रम से सफलता मिलेगी विरोधी पक्ष आपकी कमजूरी का लाब उठाने का प्रयास करेंगे अपनी भावनाओं को सकरात्मक दिशा प्रद अनिता व्यर्थ कलेश उत्पन हो सकता है कोई बाहरी विक्ति आपके परिवार में फूट डालने की कोशिश करेगा लेकिन आप अपनी सूजबूद से अपने परिवार की एक्ता को बरकरार रखने में सफल होंगे उपाए पीपल ना काटे हल्दी वकेसर काते लख अपनी भावनाओं को सही दिशा प्रदान करें सगे संबंधियों के साथ आपसी मद्भेत उभर सकते हैं उपाए पीपल के पाँच रक्ष लगाकर उन्हें पोशित करें धर्म का आचिरन करें कुम्ब राशी कारिशेत्र में मन वांशित सफलता मिलेगी किसी विशिष्ट व्यक्ति का मार्ग दर्शन एवं सानिध्धि प्राप्त हुगा बेरोजगारों को रोजगार मिलेगा किसी व्यापारिक सहयोगी के कारण आपका व्यापार गती पकड़ेगा उपाए कउवे क को रोटी डाले शराप मास का सेवन ना करें मीन राशी कारिशेत्र में अकारण अपमान अत्वा मान हानी हो सकती है व्यापार में परिश्रम के अनुपात में आमदनी कम होगी महत्वपून कारियों में बाधाओं का सामना करना पड़ेगा मित्रों से भेठ होगी बौधिक कारियों में लोगों को धन लाब होगा उपाय चांदी गले में पहने मसूर की दाल पानी में बहाएं नीम के पांच पेड लगाएं गौर तलभे की राश्यफल हमारे पूरे दिन के कारिकाल को बताता है जिसे लोगों के मन से येक्षन का दूर हो जाती है कि उनका आज का दि पूरे जातो हो जातो हो जाता है कि वक दो हो जो जातो है जातो है।